विवायता वैलाओं के लिए नेशनल लेवल की ब्यूटी कॉंटेस्ट मिस्स इंडिया 2017 की पांचन ओडिशन के इससे भी फार्नल का आइजन दिल्ली में किया गया है इसमें दुबई की अनिवासी भारतिये शिर्मती बेनिता शिर्वास्ताओं ने क्लासिक मिस्स इंडिया 2017 फर्स्ट रनर अप का खिताब जीता है इस खिताब को जीतने के बाद वे मिस्स इंडिया 2017 की फांचन में भी सफलता पूरवक प्रवेश कर चुकी है आपको बता दे कि मिस्स इंडिया प्रतियोगिता का आयोजन मिस्स इंडिया पीजन्ट एंड प्रडक्शन प्राइवेट लिमिटेट कर रही है और इसकी राष्ट्रिय निदेशक दीपाली फंडनीस है इस खिताब को जीतने के बाद मिस्स विनीता श्रिवास्तव के परिवार और दोस्तों में जश्न का माहल है मिस्स विनीता श्रिवास्तव शहर के लिए नया नाम नहीं है विशिक्षण संस्थानों के शेत्र में नाम कमाने वाली और अब दुबई में विजुनर्स ग्रूप के चेयर्मेन और संस्थापक डॉक्टर विश्वास सरन श्रिवास्तव की धरम पतनी और पाच बच्चों की माह है इस खिताब को जीतने के बाद मिस्स विनीता श्रिवास्तव ने कहा कि बच्चों को सबसे बड़ी पूंजी समझ कर उनमें ही निवेश करना चाहिए तभी आप एक बहतर और सभ्य समाज का निर्मान कर सकते हैं साथ ही लोगों को हमेशा खुश रहना चाहिए दिल की सुननी चाहिए क्योंकि दिमाग एक बार को फायदे और नुकसान के बारे में सोच सकता है लेकिन दिल नहीं इस प्रतियोगिता में कई राउंट हुए और दरजनों प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया लेकिन सभी राउंट में शांदार प्रदर्शन करते हुए उन्होंने सेमी फाइनल जीत कर फाइनल में प्रवेश कर लिया इस प्रतियोगिता का सेमी फाइनल दो आयू वर्गों में आयू जित क्या गया जिसमें 33 सुन्दरियों ने भाग लिया पहला समू 21 से 40 वर्ष तक का था और दूसरा 40 से उपर 21 से 40 साल के समू में मिसिस इंडिया 2017 नौर्थ पीगिंद की विजेता चंडीगर से दीपती कटोच रही जबकि फर्स्ट रनर अप रायपूर की प्राची राजपूत और अरोनाचल प्रदेश की डॉक्टर डूयू मीना दांग दूसरे नंबर पर रही 40 से उपर के समू में शैली महिश्वरी गुपता विनर रही तो विनीता श्रिवास तप फर्स्ट रनर अप रही और सेकंड रनर अप जोती रूपा लरही ये एक वार्शिक सौंदर रिप्रतियोगिता है और इसका मकसद रोल मॉडल्स को तयार करने का है सी नियूस के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट